हाई गाइस गुड अफ्टरनून मैं हूँ आशीच सर और आप देख रहे हैं टॉप 10 क्लासे तो गाइस पिछले कई वीडियो में मैंने एक ही चीज का कमेंट पाया आप लोगों की तरफ से कई स्टूडेंटों का यह डिमांड रहा है कि सर वाइस को कम्टीट किजे वाइस आनी चाहिए आज हम लोग फिर से वाइस पर ही बाते करते हैं तो फर्सली आइड लाइक तो नो डाइट वाइस क्या बता सकते हैं कि वाइस कितने प्रकार की होती है ओके तो जस्ट ट्राइट अनलाइज आइल टेल यू तुडे देर टू टाइप आफ वाइस वाइस दो Now there are two type of vise Two type of vise as the first Active as Positive voice Okay guys just mind about that there are two type of vise Active as and Passive as Active as का मतलब क्या होता है? und passive as का मतलब होता है? कर्म बात्च तो firstly we have to mind about that what is active as then where the verb is giving all the importance to the subject is called active as where the verb is giving full command on the first of all subject is called the active as जहां पर क्रिया सारी importance करता को देता हो या फिर जिस वाक्य में करता को प्रधानता दी जाए वो क्या कहलता है active as कहलता है and now we are talking about passive as what is passive as अगर हम passive as की बात करें तो यह passive as क्या होता है तो today I will read about that I will teach you about passive as what is passive as and how can we make it easier not easy it's easier or if you will do practice it will be easiest for you यह किवाल easy नहीं होना चाहिए easier नहीं होना चाहिए आज आप मेहनत किजे मेरी guarantee just try to analyze I'll make you sure that it will be easiest आप थोड़ी सी मेहनत करेंगे तो यह easy और easier नहीं बलकि easiest होगा सबसे आसान होगा तो now today we will talk about passive as what is passive as where the importance goes on directly object is called the passive as अगर हम बात करें तो पैसिवाइस का होती है क्तिवाइस का हिंड़ी क्या होती है तो हिंदी क के आधार पे अगर बात करेंगे तो को programs को बोलते हैं करति बात्ची को करेंगे फिर दो इम्पोर्टन्स गोज ऑं सबजेक्ट इसको दिया जाती है करता को दी जाती है वह क्या क्या exists के लाता है एक्टि आज ना२िश कुंआ है जहां पर सारी प्रधानता सबजेको दी जाये जाए उस्यमक्तिया और है कालता है जाहां पर मच्व्रक किस्को दी जाती है कर्म को देते है उसे हम घैते हैं अप चलिए हम लोग पैशिव एस की बात करें तो द॥ वैट एस 12 sentences हम लोगों ने एक ही sentence की वाइस में 12 sentences को पढ़ा था as in present tense we are getting 4, in past tense we are getting 4 and in future also 4 तो including all 3 sentences we are getting 12 sentences तीन sentence को मिला कर हम लोगों ने पढ़ा है एक्टिवाइस में 12 sentences को 12 sentences को पढ़ा है लेकिन पैसिवाइस इस गोईं टो भी साइडर देन एक्टिवाइस पैसिवाइस क्या है एक्टिवाइस से साइडर होता है साइडर मतलब छोटा होता है because there are only 8 sentence to read here इसमें के वाल हमारे पास 8 ही sentences होते हैं पढ़ने के लिए किसमें पैसिवाइस में तो नाव टुडेवी विल रीड वन आफ्टर आल जस्टाइट विल गेट वन संटेसे ओंड़ी वन संटेसे पैसिवाइस इस एजियर देन एक्टिवाइस ठीक है पैसिवाइस जो होता है आपका वह एक्टिवाइस से कहीं इजी होता है यह एकदम से आपको फैस्टेट कर देता है कंफ्यूज करता रहता है थोड़ा सा आप डिस्टर्ब हुए आपको लगता है कि यार यह तो आने ही वाला नहीं है लेकिन पैसिवाइस में ऐसा कुछ नहीं है गाइस आपको पैसिवाइस इतना इजी करके देने वाला हूं कि आपको पैसिवाइस बनाना बिल्कूल ही आसान लगेगा सबसे पहले तो मैं आज आप लोग को हेल्पिंग वर्ट के चाड़ बताना चाहूंगा क्योंकि एक्टिवाइस और पैसिवाइस दोनों अलग अलग सेंटेंस थो दोनों के अलग अलग rules भी होते हैं तो हम आज rules पे चाड़ की बात करेंगे अब चाड़ की बात कीजएगा don't talk about chickpeas chickpeas की बात मत कीजेगा वो जो रोट पे विखता है चार्ट उसे मत बना दीजेगा it's not a chart it's a chart chart की बात करेंगे passive as इन्हाँ दिया गया है helping words chart for passive as passive as के लिए सहाय क्रियाओं का chart okay guys now we were talking about wise हमने क्या बताया आपको active as में आपको chart बताये गए थे helping words now we are talking about passive as अगर हम passive as की बात कर रहे हैं तो passive as के लिए आप लिख सकते हैं क्या लिख सकते हैं helping word charts for passive as passive as के लिए सहाय क्रियाओं का chart firstly guys I would like to tell you in passive as there are only eight sentences for reading हमें पढ़ने के लिए किवल art sentences को पढ़ने है now just be don't don't be panic and don't be furious घबराइए नहीं बहुत दिप्रेस्ट रोने की ज़रूरत नहीं है it's a too easier मैंने क्या कहा एकदम से आसान है आपका active as से कहीं आसान है आपका passive as क्योंकि active as में हम लोग 12 sentences पढ़ते यहां तो सिर्फ आठी को पढ़ने है तो आठ को पढ़ने है उस आठ को आप कैसे पढ़ सकते हैं देखिए तेंस आपके कितने होते हैं तीन present tense past tense and future tense प्रतेक tense के कितने parts होते हैं चार होते हैं indefinite continuous perfect or perfect continuous अब present tense की बात कर तो present tense के भी चार भाग होते हैं indefinite continuous perfect perfect continuous firstly I would like to tell you that whatever axillary is used in present indefinite as active as that is not going to be used in passive as सबसे पहले आप चीजों को ध्यान रखेगा कि active वायस में indefinite की जितनी भी सहायक्रियाय होती हैं passive as में प्रयोग नहीं होती है active as की जितनी सहायक्रिया होती है indefinite की वह प्रयोग नहीं कि जाती है but instead of that we are using continuous excellery in the active in passive as present indefinite जितनी भी active as के continuous की सहाय क्रिया होती है वो passive as में कहां यूज की जाती है indefinite में यूज की जाती है as present continuous active as में ismr होता है लेकिन यहां पर क्या दिया गया है indefinite में दिया गया ismr was were and will sell will be sell भी तो हमेशा ध्यान रखियेगा कि active as के indefinite की सहाय क्रिया पैसिवस में प्रयोग नहीं होंगी बलकि active as के continuous की सहाय क्रिया हमेशा passive as के indefinite में यूज की जाएंगी and in passive as we are getting continuous along with the helping work we are using being continuous की जो भी सहाय क्रिया होती है एक्तिव इस की उन सभी सहाय क्रियाओं के साथ हम क्या करते है उन्हें का यूज़ करते हैं and same condition of perfect continuous जो perfect continuous की सहायय क्रिया होती है वो passive extension use नहीं होती उन्हें हटा देते हैं उनके जगह पे हम use करते है active as के perfect continuous की रहाते है जैसे पर्जिये परफिक्य क्पान्टीनिवस सिहा होता है has been have been होता है वही has been have been आपका कहाँ आ गया तो यानि कि perfect continuous की जितनी सहाय क्रिया होंगी वो किसमें आ जाएंगे perfect tense में आ जाती है तो now you have a chart of it आप इसको note करियेगा ध्यान रखेगा because always mind that helping verb is that source of tense which can make you stand and you can create the perfect sentences तो now I am going to remove it तो आप इसको देखियेगा अब इस चीज को देखकर के आप तयार किजेगा फिर हम आज आप लोगों को stints को completely complete करने वाले हैं guys आपको जाना नहीं है बीच में कहीं आपको वीडियो छोड़ना नहीं है continue आपको अपने वीडियो के साथ बने रहना है don't waste your time because if you will waste your time then definitely time will waste you it has been spoken by scholars if you will waste your time then time will definitely waste you so don't waste your time just come to the directly your way and we will talk today present indefinite it's a present indefinite tense if we are talking about present indefinite tense then structure of the present indefinite tense simple sentence simple sentence या affirmative sentence positive sentence आप कुछ भी लिख सकते है तीनों का मतलब क्या होता है अब इस पैसिवाइस में होता क्या है मैंने क्या बता आपको पैसिवाइस की हिंदी क्या होती है पैसिवाइस की हिंदी होती है कर्म वाच्छे क्या हो जाता है कर्म वाच्छे की बात की जा रही है नहीं कि कर्म प्रधान वाख्य अगर वाख्य में object को importance दी जा रही है तो उसका मतलब है कि object को सबसे पहले लिखना है, सबसे पहले लिखने के बाद हमें क्या करना है, helping verb यूज़ करना है, फिर verb का third form, plus before of subject we have to use by, and after that subject then etc. This structure will followed each and every sentences, याद रखिये ये एक structure जो आपका बना है, हर sentence में follow होगा, जैसे आप देखें, यहाँ पर यह object, helping verb, plus verb third, plus object, by, plus subject, plus etc. जैसे active to passive बनाते हैं, active as का sentence माल लिजे हो गया, active sentence हो गया, कि c writes a letter, c writes a letter to her mother, अब इसी का हम passive बनाएंगे, passive बनाएंगे, तो now guys, just mind about structure, structure में सब्सक्र पहले में क्या लिखना है, object, तो c is a subject, right is a verb, and a letter is a object, हमें object मिल गया न, तलास किसकी थी, object की, चले, object को ले आते हैं सबसे पहले, a letter, firstly we are right, talking about a letter, a letter, a is, is meet means it is a singular number, singular की साथ क्या लगता है, is लगता है, a letter is, right का third form, a letter is written, a letter is written, किसके द्वारा लिखा जा रहा है, उसके द्वारा, by her, to her, mother, ओके गाईस, now just mind about this one, this can be written, after this one too, ये to her, mother जो है, आपका subject से पहले भी लिखा जा सकता है, there is no problem, but a letter, and written, यानि कि object और verb, ये अपने place पे इंपोर्डन्ट है, कि ये अपने जगह पे ही होंगे, इनका जगह नहीं बदलना चाहिए, जैसे second देखिए, negative sentence की बात कर ली जाए, अगर, negative की बात की जाए, तो object plus, helping verb, plus, not, plus verb third, plus, by, plus subject, plus etc, now just get it all, अब example पे आते हैं हम लोग, जैसे, father does not, write, a story, जैसे हो गया, father does not write a story, just think about that, father does not write a story, तो सबसे पहले हमें क्या करना है, कि क्या ली ढूड़ना है, object ढूड़ना है, object क्या है, a story है, और ये active as है, ठीक है, ये active as है, हम passive बनाएंगे, passive बनाएंगे, तो सबसे पहले क्या आजाएगा, a story, firstly mind कीजे guys, हमने क्या बता है, passive as is easier than active as, क्योज एक sentence समझ लीजे, आप समझे कि passive as आपने कर लिया, क्योज चेंज आपको क्या करना है, सहायक्रियाओं को बदलना है, helping words को बदलना है, बाकी कोई changing आपकी नहीं होनी है, a story, उसके बाद क्या है, is not, फिर right का third form अपने क्या लिखा, written, ठीक है, a story is not written, by, father, okay guys, now, interrogative, now it's a turn of interrogative, interrogative पर आजाते हैं, तो interrogative क्या हो जाएगा आपका, सबसे पहले में क्या करना होता है, question word, and after that helping verb, then object, then verb third, then by, then subject, then etc, after that question marks, as like, why, do you, not, why do you, read, the Ramayana, with your friend, with your friend, okay guys, now just mind about that, why do you, read the Ramayana, with your friends, पूछा क्या जा जा रहा है, कि आप, अपने मित्र के साथ, Ramayana क्यों पढ़ते हैं, क्यों पढ़ते हैं, अब इसी चीज़ को, हम passive eyes में बदलेंगे, यह active eyes हुआ, तो active को हम क्या करेंगे, passive में बदलेंगे, तो passive बदलेंगे, तो क्या हो जाएगा, firstly we have to get it all, question word, question word सबसे पहले, why, and after that हमें क्या करना है, you is subject, read is verb, the Ramayana is object, तो Ramayana को आगे लिए, why is the Ramayana, why is the Ramayana, क्या किया जा रहा है, read हो रहा है, why is the Ramayana, read, with your friends, with your friend, कहा बर, by you, by you, is that clear, okay guys, now just mind about that, as we have got the interrogative, same condition is running with the interrogative, negative, only we have to write not word after object, negative sentence में भी हमें क्या करना होता है, object के बाद not लगाना है, बाकिस सारी चीज़े आपके सामने आई है, once again just mind about this one, in passive as, firstly we have to note down object, after that helping verb, then verb third, then by and after that subject, passive as बनाते से में, सबसे पहले में क्या करना होता है, कर्म लिखना होता है, कर्म के अनुसार सहाय क्रिया, भी अपता, यहां पर कर्म के अनुसार सहाय क्रिया, उसके बाद क्या हो जाएगा, verb third, मुखेक्रिया का हमेशा, तीसरा रो, उसके बाद क्या हो जाएगा, by, यहां समत किजिएगा, कि इसके लिए जो है, वो खरीदिने वाली, बाई लगाईएगा, by का मतलब द्वारा यहां पर by उसके बाद subject फिर आदी चीजे लिखी जाती है this construction this structure will followed each and every sentences मैंने आपको क्या बताया कि एक sentence आपके समझ में आया तो केवल आप सहाय क्रिया बदलते जाए sentence automatically change होते चले जाएंगे और सारे sentences में same structure follow होंगे there is no any kind of differences ठीक है now I am moving it अब मिटाते हैं अब हम लोग चलते हैं present indefinite हुआ इसी समय हम तुरंद पढ़ेंगे past indefinite को now it's turn off past indefinite tense आजाए अब हम लोग पढ़ते हैं क्या past indefinite tense अब past indefinite में भी हम structure बनाते हैं इस्ट्रक्शर की बात करें तो positive sentence पॉजितिव में क्या होगा object plus helping verb plus verb third plus by plus subject plus etc just mind about the passive as in present indefinite अभी अभी इसके पहले आपने क्या पढ़ा पढ़ा present indefinite पढ़ाना बिल्कुर present indefinite के same construction यहां पर भी है क्यों हमें क्या करना है helping change करना है वही object वही वर्ब थर्ड वह बाई वही subject सब लग रहा है क्यों यहां helping word change होगा helping word क्या हो जाएगा जहां is mr use हो रहा था वहां पर क्या use करेंगे was या word use करेंगे जैसे he played cricket he played cricket in school now just mind guys he played cricket in school अब इसका आर्थ क्या हो जाएगा word school में cricket खेलता था क्या हो जाएगा word school में cricket खेलता था this is active ice यह क्या है active ice है ना now we will have to make passive ice अब हमें क्या करना है passive बनाना है passive में हमेरा structure क्या लिखा गया object तो subject verb and object cricket क्या है आपका object है चले सब से पहले cricket cricket is a name of game एक game का नाम है खेल का नाम है तो खेल क्या है एक खेल का नाम है यानि की singular है तो क्या लग जाएगा was cricket was फिर played यहां already second or third form played ही होता है हम उसी को लिख लेंगे तो क्या हो जाएगा cricket was played कहां पर खेला जा रहा है in school cricket was played in school किसके दोरा खेला गया है guys by him next sentence negative की बात कर ले अगर हम negative sentence की अगर बात करेंगे तो negative का structure बना लीजे negative का structure याद रहे guys केवल मतीनों के positive sentence यानि indefinite का structure बता रहा हूं उसके बाद continuous perfect structure आप स्वयम से बनाएंगे and that will show that is there any difficulties for you वही आपका बताएगा का आप कितने ध्यान से पढ़ाई कर रहे हो अगर नहीं आया आपको कोई problems हो रही है create करने में या आप create कर ले रहे हो तो सारे जो structure साप create करेंगे आप उसे comment box में जरूर डालिएगा कि आपने structure बनाए है कहीं गलप तो नहीं है if that is right then I'll tell you and if that is wrong then even I'll tell you चले negative sentence पर आते हैं अब आते हैं हम लोग example पर जैसे मान लिया जाए श्याम डिड नाट ग्रेज काव अट द बैंक ओफ रिवर ठीक है क्या हो गया है स्याम डिड नाट ग्रेज काव अट द बैंक ओफ रिवर स्याम ने नदी के किनारे गाय नहीं चराया स्याम ने नदी के किनारे गाय नहीं चराया अब पैसिव एस बनाएंगे तो क्या हो जाएगा यह पैसिव एस की बात की जाये तो हो जायेगा पैसिव की बात करेंगे तो सबसे पहला option क्या है graze is a verb and cow is a object तो cow को सबसे पहले उठा ले आईए तो cow उसके बाद cow is a singular number तो was फिर negative word है तो not cow was not graze, graze का third form क्या होता है grazed क्या होता है grazed तो cow was not grazed कहां पे चराई जा रही है guys at the bank of river at the bank of river at the bank of river तो क्या हो गया cow was not grazed at the bank of river किस के द्वारा चराई जा रही है स्याम के द्वारा तो बाई श्याम इस दाट्लियर इस दाट्लियर वेरी गुट नाव वे आट्किंबाद इंट्रोगेटिव इस वे आट्किंबाद इंट्रोगेटिव फसली वे कर दो तो क्या है ट्च वेट कहाएं आट्च वनाट्रोगेट अट्रोगेट अध्या quas that question marks as why did you why did you prepare tea for you for yourself के लिए चाय क्यों बनाया तो जो भी option है आप सब के लिए बनाऊगे तो आपके कंप्लेंड होगी सब के लिए बनाऊगे तो सायद कोई कंप्लेंड नहीं करेगा चले आते हम लोग एक्टिव एस पे अब यह हो गया आपका पैसी वैस की बारी तो पैसी वैस पर क्या यहने की वाई and after that prepare टी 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 जो सिंगुलर नंबर तो क्या लग जाएगा वाज वाई वाज फिर ऑब्जेक्ट गया है आपका टी है तो वाई वोज टी प्रिपेर का थर्ड फॉर्म प्रिपेर्ड हो जाएगा वाई वाई वाज टी प्रिपेर्ड चाय क्यों बनाई गई तुम्हारे लिए फॉर्सेल्फ तुम्हारे लिए फॉर्सेल्फ यूर्सेल्फ बाई यू इस दर्लियर नाव जस्माइड अब इस वन हाई आव अल्रेडी टोल्ड एट ओनली वी अर्चेंजिंग दा है वाज बर चल रहा है यहां वाज वर यूज रोते चला गया बाकि इस्ट्रॉक्टर्स जैसे आपने इंडिफिनिट के प्रजेंट इंडिफिनिट को पढ़ा वैसे ही आपने किसको पढ़ा पास्ट इंडिफिनिट को भी पढ़े लिया है चले नाव जसा मूविंग इट ओल अन इस तरॉन ओफ फूचर इंडिफिनिट जैसे आपने इस पढ़ाई किजे कि पैसिवायस के नाम पर आपको कहीं भी हैजिटेशन नजर ना आ है अगर आप अकेले अकेले पढ़ोगे बिना बोले पढ़ोगे बिना अपनी समस्याओं को ब्यक्त किये पढ़ोगे तो आपको समस्या है लाइफ टाइम नहीं छोड़ने वाली है इसलिए जस्ट रीड विथ मी और इफ यूर गटिंग अनी कैंड सा प्रोब्म जस्ट कमेंट अंड इफिनिटली वी विल सॉल्व दैट अल स्क्राइब विथ संथ त अप्र फ्यूचर इंडीयिद्व डिफीली धिया जैना लीच को नुज़री विथ मिवथ स्टिऽ की आग्में इस मिया टुच्छिर एंदुसराइबट जाखते सिटोंचें मति प्लेट प्रम पॉर्बलिस रिश्ट यहालीया है आप थोड़ा सा माइंड कीजेगा जितने भी सेंटेंस पढ़ें स्ट्रक्चर सब के सेम जिम है और फरिवर्तन आपका कितना हो रहा है कि आप हेल्पिंग वर्ब के जगह पे क्या यूज कर रहे हैं आप फ्यूचर में आ रहे हैं तो यहां क्या यूज हो जाएगा विल भी और सैल भी अच्छा लगा चलें एक्टिवास के सब सेंटेंस को आप देखते हैं जैसे मदर विल टीच मी आथ हों ठीक है मदर विल टीच मी आथ हों ना उसस माइंड आप दाट मदर विल टीच मी आथ हों की हिंदी क्या हो जाएगी मा मुझे घर पर पढ़ाएगी क्या करेगी मा मुझे घर पर पढ़ाएगी आप इस वी को पैसिव में बनाएंगे पैसिव को हिंदी में अगर बताना हो तो क्या हो जाएगा मुझे मा के द्वारा घर पर पढ़ाया जाएगा तो now we are talking about passive as अगर passive की बात कर लेंगे तो तो I sell, अब इस टेंज की सहाइक्रिया क्या है? Sell be, will be, तो I sell be, क्या है? पढ़ाया जाओंगा, पढ़ाने की इंगलिज टीछ है, टीछ का थर्ड फार्म, taught, I sell be taught, मैं पढ़ाया जाओंगा, कहां पर? घर पर, I sell be taught at home, मैं घर पर पढ़ाया जाओंगा, किसके द्वारा? बाई, मदर, ठीक है? Now, we are talking about the negative, अगर negative की बात कर ली जाए, तो just condition is that, हमने आपको बार-बार बताया है, कि if there would be auxiliary more than one, then negative word will always use after first auxiliary, अगर एक ही टेंस में सहायक्रिया एक से अधिक होती है, तो negative sentence में हम हमेशा not को पहली सहायक्रिया के बाद use करेंगे, यानि कि sell भी आ रहा है, तो sell के बाद not उसके बाद में be लगेगा, तो हम structure बनाते हैं, object plus will or shall plus not plus be plus verb third plus by plus subject plus etc, this is the condition, जैसे माल लेजिए, हम संगीत नहीं सिखेंगे, क्या गदना है, हम संगीत नहीं सिखेंगे, आप passive eyes बनाएंगे, जब passive eyes बनाने की बात आएगी, तो हमारे द्वारा संगीत नहीं सिखा जाएगा, अब passive eyes इसको बनाएंगे, तो क्या हो जाएगा, हमारे द्वारा संगीत नहीं सिखा जाएगा, तो सबसे पहले में क्या करना है क्या नहीं शीखा जा रहा है संगीत, संगीत को ले आईए संगीत मतलग music तो music फिर shall not है लेकिन music क्या है एक things है तो इसलिए will not हो जाएगा will not be music will not be learn, learn का third form learnt learnt music will not be learnt by we का object क्या होता है we का object होता है us, is that clear अब आते हैं हम लोग interrogative sentence पे interrogative में आएंगे तो question word plus will or shall and after that will or shall after that object then be after that verb third after that by after that subject plus etc plus active as की बात करते हैं तो सबसे पहले हमने क्या किया है यह यहां भी question word है तो ऐसा sentence बनाओ question word सबसे पहले आजाए जैसे जैसे आदत है कि वेर विल यू रीड वेर विल यू रीड दरामायन विथ मी क्या हो गया गाइस वेर विल यू रीड दरामायन विथ मी आप मेरे साथ में रामायन कहां पढ़ेंगे क्या कहा जा रहा है कि वेर विल यू रीड दरामायन विथ मी आप मेरे साथ रामायन कहां पढ़ेंगे अब इसका passive as बनाईए passive as की बात करेंगे अगर तो passive as में क्या हो जाएगा सबसे पहले where where हो गया and after that क्या हो जाएगा will फिर object the ramayan where will the ramayan and after that second part of auxiliary where will the ramayan be read का third form क्या होता है guys read का red read red red होता है spelling वही रहती है where will the ramayan be red with me by you is that clear guys now just think of it and prepare about well हमने क्या कहा था आपको सिर्फ आप auxiliary change करते जाएगे एक sentence का structure एक sentence को आपने समझ लिया तो sentence automatically will be clear if you are sure about the helping verb helping verb से आप clear हो जाएगे सहायक्री आपको clear हो जाएगे आप sentence को पहचानना जाएगे तो एक sentence के बाद पूरी अपने सेंजिशंींग नहीं अ कहा है तो सब्सक्राइब करने जा रहे हैं फिर बहुत इनदेफिट में रिच में पिलाने नहीं कि यहीं नहीं प्रेजंट कॉंटीनिवर स्टेंप की तो प्रेजंट की फिटीनिवर स्टेंप के स्ट्रक्चर बाद हम क्या गरते हैं एक्जंपल पर आते हैं as like she is knitting she is knitting sweater she is knitting sweater for her brother now just mind about that she is knitting sweater for her brother वह अपने भाई के लिए sweater बुन रही है वह अपने भाई के लिए sweater बुन रही है तो now if we are talking about the active eyes it's a active eyes अगर active eyes की बात करेंगे तो ओग्या वह अपने भाई के लिए sweater बुन रही है अब passive eyes की अगर बात करेंगे तो क्या हो जाएगा क्या लिखा है कि she is knitting sweater for her brother वह अपने भाई के लिए sweater भुन रही है passive eyes बनाएंगे तो क्या हो जाएगा उसके द्वारा अपने भाई के लिए sweater भुना जा रहा है अब चलिए हम लोग आते हैं सबसे पहला option क्या है क्या भुना जा रहा है sweater तो sweater ही आपको object है मुठा लाते हैं सबसे पहले तो हो जाएगा sweater sweater and sweater is of one things singular things है इसले इसके साथ क्या लग जाएगा is being क्या लगेगा is being sweater is being फिर क्या किया गया है neat neat का third form क्या होता है knitted ठीक है sweater is being knitted for her brother for her brother for her brother कुछ बचा इसमें subject आपका बच रहा है तो सबसे पहले हम subject को लेंगे subject क्या क्या है कौन बुन रहा है वह बुन रही है तो by her अब now guys I have a question to you मेरे पास आपके लिए question है यहाँ पर हमने c लिखा है और यहाँ जब subject को लिख रहे है तो her लग रहा है ऐसा क्यों why is it so अगर यहाँ c है तो वहाँ her क्यों लगेगा करता तो यहाँ पर है mind about this one have you got it all why we are using c as a her here because c is subject here but in passive as it is going to be used here as a object passive as में c को हम क्या कर रहे है object के place पी रहे जा रहे है न तो जब c को object में बदलते हैं तो c का objective form क्या होता है her होता है तो इसलिए वहाँ पर by के साथ में हमने किसको use किया है her को use किया है same condition is running with the negative sentence negative की बात कर लिया जाए जैसे हो जाए कि we are not cooking food at afternoon okay guys now just mind about that we are not cooking food at afternoon हम दोपईर के समय में खाना नहीं बना रहे है नहीं बना रहे हैं तो इसका हम पैसी वस हम क्या हो जाएगा पैसी वैस में हो जाता है सबसे पहले आपका क्या हो जाएगा फूड तो फूड ले आईए जब से पहले लिआ लिग द Six food and after that helping word क्या लगता है food के साथ is लगता है फिर यह negative word है तो इसके बाद not after that being food is not being food is not being cooked का third form cooked food is not being cooked कब बनाया जा रहा है at after noon at afternoon by us by us now it's turn off interrogative interrogative में आ जाते है जैसे हो जाए why are you is staring why are you staring at me why are you staring at me in class okay guys why are you staring at me stare at मतलब होता है घूर कर देखना तो now just mind about that stare at is a word यहां यह यह at को मी के साथ मत जोड़ियेगा stare at मतलब होता है घूर के देखना तो we are talking about staring at me तो why are you staring at me फिर पैसी वाइस इसका बनाएंगे तो क्या हो जाएगा सबसे पहले में क्या करना है why we have to use why अब उसके बाद किसको घूरा जा रहा है मुझे i हो जाएगा i के साथ क्या लगता है am लग जाता है तो why am i फिर axillary का second form being अब stare का stared हो जाएगा why am i stared at why am i being stared at in class why am i being stared at in class by किसके द्वारा हो रहा है यू आप लोग बोल नहीं नहीं है नीद आ रही है दो पहर का समय है न कोई बात नहीं जागते रहो अगर सो जाओगे तो खो जाओगे जो सोया वो खोया जो जागेगा उसी को मिलने वाला है तो नहों जास्ट गाइड अबॉट यूर फिर से जाएं से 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 घ्यान दीजे क्या होगयां केवल हमें ध्यान क्या रखना है गाई से सिर्फौरी उगए तो डिफिनिकलफिंटली आपने पैसिवाइश को सॉल्व कर लिया और इसका मतलब है कि आपको पैसिवाइश नहीं आने वाला है तो यह आपके त्ainen सार चार सेंटेंसे जो है निकि आधे सेंटेंसे जो हैं अभी आपको चार और पढ़ने के बाद पैसिवाइस कंप्लीट होगा एक चीज इसमें सेंटेंस के भी जो है पैसिवायज बनाये जाते हैं ब्लैक तो तो आगर इमे मदन के पैसिवायज आएंगे तो वहाँ पर आपको चार sentences को आपको देने वाले हैं लेकिन condition यही है कि आप चार sentences को समझ पाए हैं आपके समझ में आया या नहीं comment box में आप जरूर बताइए जहां पे आपको doubts है उसे जरूर send किजे ताकि हम जब अगला chapter अगला session पढ़ाना शुरू करें तो आपके doubts को clear करने के बाद आगे चलें तो तब तक के लिए guys now just be ready and do practice for then goodbye and take care of yourself thank you